में बहुत बहुत स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, बहुत स्वस्थ होंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके आए हुए थे कि जो है अजवाइन को कितने महीने में, कौन से महीने में कितनी लेनी चाहिए, कित लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, तो अजवाइन के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। पूरा मेरे पास जो है काफ़ी क्वेश्चंस थे, हालांकि बीच-बीच में मैं सभी के जवाब देती रहती हूँ जो भी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन फिर मैंने सोचा एक वीडियो जो है पूरी बना दी जाए आप सभी लोगों के लिए। तो फ्रेंड्स, अजवाइन जो है अपने आप में एक महाऔषधि है। ये डिलीवरी में या डिलीवरी के बाद पूरी तरह से जो है आपको पूरा ताकत भी देती है, आपके शरीर से छटाव भी करती है और आपके शरीर में जितना पेन होता है वो भी जो है पूरा करती है। ये डिलीवरी के बाद के फायदे हैं, लेकिन शुरुआत से और जो लास्ट तक का टाइम है उसमें आपको बहुत बेनिफिट देती है। ये गैस की समस्या को दूर करती है, जो आपको बिजली की समस्या है उसको दूर करती है, साथ ही साथ जो आपके शरीर में जो पेन रहता है पूरे टाइम ये उसको बहुत जल्दी दूर करती है। और जब आप इसको नौवें महीने में लेते हैं तो जो पेल्विक एरिया है उसकी जो नसें हैं उनको ये धीरे धीरे करके खोलती है, रिलैक्स करती है, ताकि जो है बेबी को नीचे आने में आसानी हो और डिलीवरी जो है नॉर्मल हो जाए। आपको सिजेरियन की तरफ भी ये अजवाइन जो है नहीं लेके जाती, बहुत बहुत फ़ायदा देती है। लेकिन जब भी आप अजवाइन लेते हैं तो आपको एक संतुलित मात्रा में लेना चाहिए, क्योंकि जब हम अजवाइन लेते हैं बहुत ज़्यादा अगर लेंगे तो इसके बहुत सारे जो है नुकसान भी हैं, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। जब भी आप अजवाइन लें एक संतुलित मात्रा में लें, पूरे जो टाइम अगर हम अजवाइन लेना चाहें पूरे नौ महीने, तो उनको लेने का तरीका अलग है। आप कभी भी कोई भी चीज़ अगर लेते हैं pregnancy में तो उसको संतुलित मात्रा में लें, उसको बहुत सोच समझ कर देख परख कर आपको लेना चाहिए, क्योंकि अजवाइन जो है उसकी तासीर बहुत गर्म होती है, बहुत ज़्यादा, और इसलिए हमें इस पे बहुत ज़्यादा सावधानी से काम करना चाहिए। क्योंकि अजवाइन जब भी आप लेते हैं तो शुरुआत के जो तीन महीने में गर्मियों में कोशिश कीजिए उसको अवॉइड कीजिए। लेकिन अगर आपको गैस बहुत ज़्यादा बन रही है, मितली बार बार हो रही है, बहुत दिक्कतें हो रही हैं, तब आपको अजवाइन लेने का मैं ये एक तरीका, मैंने आज अजवाइन रख रखी है और सिर्फ इतनी, ये देखिए वन फोर्थ से भी अपनी कम अजवाइन है ये, इससे ज़्यादा अपने को अजवाइन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और इसको भी लेने का तरीका हालांकि मैं अपनी पिछली वीडियोस में बता चुकी हूँ, आज फिर से आपको बता रही हूँ। एक गिलास पानी लेंगे, उसमें इसको बॉईल करेंगे, जब इसका कस पूरी तरह से निकल जाए तब आप एक या दो चम्मच पानी में मिक्स करके इसको लीजिए, बहुत फ़ायदा देगी। थी बात पहली तिमाही की, दूसरी तिमाही में भी आपको लगभग इतनी ही अजवाइन लेनी है, इससे ज़्यादा आपको अजवाइन जो है नहीं लेनी है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नुकसान देती है। जब भी आप अजवाइन लेते हैं या कोई भी चीज़ लेते हैं तो पूरी उसकी जांच परख करके लीजिए कि आपको नुकसान देगी या नहीं देगी। आपकी दो तिमाही में आपको अजवाइन जो है इतनी ही लेनी है। जब आपकी तीसरी तिमाही शुरू होती है तो सातवें महीने में आप अजवाइन की थोड़ी सी क्वांटिटी, यानी लगभग इतनी, वन फोर्थ चम्मच ये। इतनी अजवाइन इसको भी आप पानी में उबाल कर ही लीजिए। अगर आपको टेस्ट थोड़ा बकबका लगता है तो आप इसमें हल्का सा जो है काला नमक डाल सकते हैं। तरीका वही है कि आपको अजवाइन बॉईल करके इसका पानी लेना है। अब अगर सर्दियाँ होती तो मैं आपको सजेस्ट करती थोड़ा बहुत आप अजवाइन का लड्डू भी खा सकते हैं सातवें महीने के बाद। लेकिन इस समय गर्मियाँ शुरू हो गई हैं तो मैं आपको इस समय कोई सजेशन नहीं दूँगी कि आप अजवाइन ज़्यादा मात्रा में खाएँ। अब बात करते हैं आठवें नौवें महीने की। आठवें महीने में भी लगभग इतनी या इससे कम अजवाइन, सिर्फ़ पानी पूरे दिन में इतने पानी को, एक गिलास पानी में अजवाइन थोड़ी सी डाली जो थोड़ी सी उसका बॉइलिंग होगी तो उसका क्वांटिटी थोड़ी कम हो जाएगी, लगभग पौन गिलास के करीब पानी। तो पूरे दिन में आपको पानी थोड़ा थोड़ा करके पीना है, इकट्ठे बिल्कुल भी नहीं पीना है थोड़ा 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 करके। और हफ़्ते में दो दिन, हफ़्ते में दो दिन शुरू के दो तिमाही में हफ़्ते में दो दिन ले सकते हैं, और जो तीसरी तिमाही स्टार्टिंग होती है उसमें तीन दिन, उससे फालतू आप अजवाइन का पानी नहीं ले सकते। हाँ, जब आपका नवा महीना शुरू होता है उस समय आप जो है अजवाइन के लड्डू बनवा कर खा सकते हैं। अजवाइन की मात्रा जो है उस समय पूरी एक चम्मच आपकी हो जाएगी, डेढ़ चम्मच हो जाएगी, ये दिक्कत नहीं करेगी। है उसकी नसें जो है पूरा उनको खोलना शुरू करेगी, जो उसमें पेन होता है उसमें आपको रिलैक्स फील होगा। बेबी को जो है नीचे लाने के लिए बहुत बहुत फ़ायदा देता है अजवाइन, क्योंकि उसके स्पेस को जो है, उसके पेन को जो है, वो एरिया के पेन को जो है अजवाइन कम करती है। इस समय आप लड्डू भी खाना शुरू कर सकते हैं। और जब आपकी डिलीवरी अच्छे से हो जाए, ये नॉर्मल डिलीवरी की तरफ आपको लेके जाएगी। जब भी आप अजवाइन खाएंगे लास्ट में डिलीवरी की जैसे आपकी डेट है उससे एक हफ्ते पहले अगर आप अजवाइन खाना शुरू करते हैं तो बिल्कुल लास्ट में आपको जो है अजवाइन खानी शुरू कर देनी चाहिए। लड्डू भी आप खा सकते हैं, तो आपको नॉर्मल डिलीवरी की तरफ ही ये लेके जाएगी, दूसरी डिलीवरी की तरफ ये नहीं लेके जाएगी। सिजेरियन डिलीवरी के चांस बहुत कम होते हैं, कोई रेयर केस होता है जब भी होते हैं। और डिलीवरी के बाद लगभग एक बाउल भर के जो आप अजवाइन बनाएं, जिसका तरीका मैं आपको पहले अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ, तो जब आप अजवाइन बनाएं लगभग इतना, आज मैंने इसीलिए बाउल में अजवाइन ली है, लगभग इतना अजवाइन पूरा भर के आप सुबह खाली पेट अगर इसको खाते हैं तो जितना आपका शरीर का दर्द है, जितना आपका छटाव होना है, वो पूरा इससे हो जाएगा और ये आपको बहुत फ़ायदा देगी। जो नौ महीने में पूरे आपने पेन सहा है उस पेन को ये दूर करती है। ये आपके शरीर को पूरी तरह से फिट करने में जो है काम करती है, आपके पीरियड्स को उस समय ये पूरा नॉर्मल करती है। तो अजवाइन के बहुत फ़ायदे हैं। उम्मीद करती हूँ आपको जो मेरी जानकारी मैंने आपको दी वो पसंद आई होगी। और जो छोटी छोटी चीज़ें अगर आप इसमें रह गई हैं, आप मुझसे क्वेश्चन करते हैं तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। इस बीच अगर आप कुछ और क्वेश्चंस भी जानना चाहते हैं तो मुझसे जान सकते हैं। क्वेश्चन लिखिए, मैं आपके आंसर्स भी दूंगी। कुछ ज़्यादा क्वेश्चन हो जाते हैं तो मैं उस पर वीडियोस भी बना देती हूँ, जैसे कि आज अजवाइन पे बना रही हूँ। अक्सर जो है क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास, अजवाइन कितनी खानी चाहिए, कब खानी चाहिए। आपके क्वेश्चंस के आंसर देने की मैंने पूरी कोशिश की। अगर इस बीच भी आपको लगता है कि कोई स्टेप अपना छूट गया है तो आप मुझे दोबारा क्वेश्चन कीजिए। दो तीन क्वेश्चन इकट्ठे होते हैं तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगी। आपको pregnancy या डिलीवरी से संबंधित जो भी जानकारी जानकारियाँ चाहिए वो मैं आपको ज़रूर जो है बताऊंगी। आपको जो भी क्वेश्चंस हैं, आपकी जो भी क्यूरीज हैं, आप मुझे डीएम कीजिए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको शेयर कीजिए। अभी तक अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आप सभी का अंत तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।